सभी को नमस्कार मेरा।
नमस्ते।
आ, आ, दरअसल ये वर्कशॉप हम लोगों ने पहले प्लान किया था कि केवल शिक्षकों के लिए किया जाए, फिर इसका धीरे धीरे काफी लोगों की डिमांड थी कि हम लोग भी करना चाहते हैं, तो फिर हम लोगों ने इसको सभी के लिए ओपन किया था। तो करीब तीन सौ पचहत्तर के आसपास रजिस्ट्रेशन हो पाए। तो फिर हमको ये भी लगा कि ये वास्तव में सभी के लिए है, क्योंकि हर व्यक्ति के मन में ये भाव तो है ही कि वो सुखी होना चाहता है, प्रसन्न रहना चाहता है। कुछ खालीपन है, कुछ अतृप्ति है, तो कैसे ये खालीपन को दूर करे, कैसे तृप्तिपूर्वक जी पाए, स्वयं में भी प्रसन्न रह पाए, परिवार में भी प्रसन्न रह पाए, समाज में भी प्रसन्न रह पाए, और जिस कार्य क्षेत्र में काम कर रहा है वहां पे भी प्रसन्नता से रह पाए। तो ये ऐसा विषय था कि ये सभी के लिए जरूरी है, तो फिर इसलिए हम लोगों ने ये सभी के लिए इसको किया है। इसमें काफी लोग प्रदेश के बाहर से भी जुड़े हुए हैं, तो प्रसन्न रहना तो सभी के लिए <laughs> आवश्यक है। मेरे समय भी सामने भी जब यूएचपी का प्रस्ताव आया था तो मुझे भी लगा कि ये Universal Human Values क्या होता है, तो मुझे लगा कि ये शिक्षा के साथ कोई नैतिक शिक्षा की बात हो सकती है। तो हम बचपन से नैतिक शिक्षा के बारे में बहुत सारा सुनते रहे, पर नैतिक शिक्षा के बारे में सुनते थे तो लगता था बहुत सारे डूज एंड डोंट्स हैं, तो मुझे लगा कि इसमें भी कुछ ऐसा डूज एंड don't हो पाएंगे। पर जब मैंने ये कार्यशाला सुनी तो मुझे लगा कि इसमें कोई भी डूज एंड डोंट्स नहीं है, केवल सभी जो भी बात की जा रही है वो प्रस्ताव के रूप में है, उसको मानना नहीं है, जांचना है अपने भीतर, और जांच के फिर उसको करके देखना है। जब करके देखते हैं तो उसका वेरीफाई ऐसा होता है कि वो खुद भी स्वयं भी प्रसन्न होता है और सामने वाला भी प्रसन्न हो। तो ये बहुत ही आसान लगा। दूसरा, यूनिवर्सल है, यानी सभी के लिए समान रूप से लागू है, तो चाहे वो <clears throat> इस देश का आदमी हो, चाहे दूसरे देश का आदमी हो, चाहे एक समाज का आदमी हो, चाहे दूसरे देश का समाज का आदमी हो, इस सब में समान रूप से ये नियम लागू होते हैं। तो फिर मुझे लगा कि ये क्या है, तो समझ में आता है कि ये लॉ ऑफ नेचर है। यदि लॉ ऑफ नेचर के हम समझ विकसित कर लें, उसके अनुसार जिए, और जब उसके अनुसार जीते हैं तो इतना बढ़िया नेचर का डिजाइन है कि जब भी हम लॉ ऑफ नेचर के हिसाब से जीना जाते हैं तो एक अच्छा लगने का एक इंडिकेटर आता है हमारे मन से ही, उसको हमने सुख का नाम दिया है। जैसे ही हम जो लॉ ऑफ नेचर है उसके अगेंस्ट में जीना शुरू करते हैं तो एक खराब लगने का इंडिकेटर आता है जिसको दुख का नाम दिया। तो हम अभी जाने अनजाने में जब हमसे ऐसा होता है कि हम इस सृष्टि के नियमों के अनुसार चलते हैं तो सुखी होते हैं, और यदि उसके विरोध में चले जाते हैं तो दुखी होते हैं। पर ये सब जाने अनजाने योग संयोग से हो रहा है। तो क्यों ना हम इसको समझ लें कि क्या सृष्टि के नियम हैं और कैसे हम जिए उसके साथ तालमेल बना के, तो हमारे जीवन में निरंतर सुख, हम निरंतर सुखपूर्वक रह पाए। तो इतना सुंदर डिजाइन जब मैंने इसको पढ़ना शुरू किया कि ये बिल्कुल सिस्टमेटिक है। मतलब जैसे एक हम कोर्स में पढ़ते हैं कि फिजिक्स को यदि पढ़ना शुरू करें या इतिहास को पढ़ना, तो हम हर क्लास में धीरे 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 पढ़ते जाते हैं, तो एक पाठ्यक्रम के रूप में हमको चीजों को क्लियरिटी आती जाती है। तो यूएचवी का भी जो प्रोग्राम है वो इतना आसान और सरल है और क्रमबद्धता है इसमें कि एक पाठ्यक्रम के रूप में भी हम पढ़ते जाते हैं तो जीवन के नियमों के बारे में, सृष्टि के नियमों के बारे में बिल्कुल धीरे धीरे क्लियरिटी आ जाती है, फंडामेंटल हमारे क्लियर हो जाते हैं और फिर हम उसके अनुसार जीना जीना शुरू करते हैं तो निश्चित रूप से हम भी प्रसन्न होते हैं और जो हमारे साथ जी रहे हैं वो भी प्रसन्न हो पाते हैं। तो भैया ये बहुत ही बढ़िया ये है और हम लोग इस प्रयोग को यहाँ कर पा रहे हैं, ये बहुत ही बढ़िया प्रदेश के लिए। तो ये सभी के मैं इसलिए यूएचवी टीम का बहुत ही आभारी हूँ और सबके लिए ये बता दें कि यूएचवी टीम जो ये इस पूरे कार्यक्रम को पूरा वॉलंटियर बेस पे ये कार्यक्रम चलता है, तो हमने उन्हें Rajya Anand Sansthan की तरफ से आग्रह किया तो यूएचवी टीम इसके लिए सहर्ष तैयार हो गई। तो पूरा यूएचवी टीम इसमें वॉलंटियर कर रही हैं और ये पूरा समय और काफ़ी व्यस्त सभी लोग काफ़ी अच्छी पोजीशंस पे सभी लोग अपना अपना जिम्मेदारियां निभा रहे हैं। उस जिम्मेदारियों में से भी स्वयं का समय निकाल कर ये हम सब लोगों के बीच में जुड़ पाए, इसके लिए यूएचवी टीम और एआईसीटी का मैं बहुत ही आभारी हूँ Rajya Anand Sansthan की ओर से। और फिर स्कूल शिक्षा विभाग ने भी इस बात को रखने के लिए हमको सहमति दी, तो ये ये भी इसके लिए हम स्कूल शिक्षा विभाग के भी बहुत आभारी हैं। और ये चाह रहे थे कि ये तो प्रसन्न रहना खुद के लिए भी जरूरी है, लोगों के लिए भी जरूरी है। और जो मैं बात कर रहा था कि यूनिवर्सल लॉ हमको ये समझ में आ जाए, तो ये यदि बचपन से ही हमको समझ में आ जाए, यदि शिक्षा की शिक्षा व्यवस्था में चला जाए, ये बच्चे इसको समझ लें तो कितना आसान हो जाएगा। तो मैं उदाहरण देता हूँ अक्सर कि कार चलाना सीखना किस उम्र में जरूरी है, क्योंकि जब भी हम बात करते हैं कि यार इस बारे में बात होगी तो लगता है कि रिटायरमेंट के बाद इस बारे में बात कर लेंगे, कोई स्पिरिचुअलिटी की बात होगी या तो ये सब रिटायरमेंट के बाद की बातें हैं। पर मैं वही उदाहरण देता हूँ कि कार चलाना सीखना किस उम्र में जरूरी है। जब हम रिटायर हो जाएंगे या उस समय कार चलाना सीखेंगे या सही समय पर सीख लेंगे तो उसका भरपूर उपयोग कर पाएंगे।
तो इसलिए जितनी जल्दी हमारे ये विषय हमारे ध्यान में आ जाए उतना ज़्यादा अच्छा है। इसलिए ये हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि शिक्षा में भी ये आ जाए ताकि बच्चों तक इसकी बात पहुंच जाए और वो भी इसको नियमों को समझते हुए जीना शुरू कर दें, तो एक अच्छे समाज का हम निर्धारण कर पाएंगे। तो भैया बहुत बहुत आभार और सभी पार्टिसिपेंट्स का भी बहुत बहुत आभार है कि सब लोगों ने इसमें रुचि दिखाई है और इसमें शामिल हुए भैया। धन्यवाद भैया, मेरे तरफ से इतना ही।